नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर हमारे YouTube channel में आप लोगों का हार्दिक स्वागत है। लेटेस्ट अपडेट निकल के आई है कि कर्मचारियों के लिए बहुत बड़ी खुशखबरी है। दोस्तों, कर्मचारियों को न्यू ईयर में मिलेंगे एक साथ दो गिफ्ट, तीस हजार रुपये तक बढ़ जाएगी सैलरी। तो जानिए नई अपडेट। तो दोस्तों, नए साल में डीए में तीन प्रतिशत की बढ़ोतरी की जा रही है, यानी डीए इकतीस प्रतिशत से बढ़कर चौंतीस प्रतिशत हो सकता है। तो दोस्तों, हम आपको सब डिटेल में बताएंगे। अगर आप हमारे चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हैं तो चैनल को लाइक कर दीजिए, सब्सक्राइब कर दीजिए, साथ ही साथ बेल आइकन को भी बजा दीजिए ताकि गवर्नमेंट या पेंशन से संबंधित जितनी भी न्यूज आती है उनकी नोटिफिकेशन आप लोगों के पास तुरंत पहुंच सके। तो करते हैं वीडियो को स्टार्ट बिना किसी देरी के। दोस्तों, केंद्रीय कर्मचारी और पेंशनरों के लिए अच्छी खबर है। नया साल 2022 में केंद्र सरकार की मोदी सरकार कर्मचारियों को दो बड़ी सौगात दे सकती है। पहला, केंद्रीय कर्मचारियों को एक बार फिर महंगाई भत्ता तीन प्रतिशत बढ़ाया जा सकता है। इससे एक करोड़ कर्मचारियों को लाभ मिलेगा और सैलरी में बीस हजार रुपये से ज्यादा की होगी बढ़ोतरी। वहीं दूसरा, ग्यारह दशमलव पाँच छह लाख से ज्यादा कर्मचारियों का हाउस रेंट अलाउंस भी बढ़ाया जा सकता है, जिससे सैलरी में इक्यासी सौ रुपये तक का इजाफा होगा। संभावना जताई जा रही है कि नए साल में मोदी सरकार इन दोनों फैसलों को हरी झंडी दे सकती है। मीडिया रिपोर्ट के मुताबिक इकतीस प्रतिशत महंगाई भत्ता और राहत बढ़ाए जाने पर नए साल जनवरी 2022 में केंद्र सरकार की मोदी सरकार केंद्र कर्मचारियों को महंगाई भत्ता और महंगाई राहत बढ़ाकर एक चौंतीस प्रतिशत किए जा रही हैं, जिससे करीब एक करोड़ अड़सठ लाख कर्मचारी और अड़तालीस लाख पेंशनरों को लाभ होगा और सैलरी में भी एक अच्छा उछाल देखने को मिलेगा। वहीं अठारह हजार बेसिक सैलरी वाले कर्मचारियों का महंगाई भत्ता सालाना छः हजार चार सौ अस्सी रुपये और छप्पन हजार रुपये सैलरी वालों का सालाना महंगाई भत्ता बीस हजार चार सौ चौरासी रुपये हो जाएगा। नए साल में डीए बढ़ने की उम्मीद है। दरअसल एआईसीपीआई इंडेक्स के आंकड़ों के मुताबिक नए साल में डीए में तीन प्रतिशत की बढ़ोतरी की जा सकती है, यानी डीए इकतीस प्रतिशत से बढ़कर चौंतीस प्रतिशत हो सकता है। वर्तमान में एआईसीपीआई सितंबर 2021 तक के आंकड़े के हिसाब से महंगाई भत्ता बत्तीस दशमलव आठ एक प्रतिशत है और अक्टूबर नवंबर के साथ दिसंबर के आंकड़ों के हिसाब से डीए की गणना बाकी है। अगर दिसंबर 2021 तक सीपीआई का आंकड़ा 125 तक पहुंच जाता है तो डीए तीन प्रतिशत वृद्धि निश्चित हो जाएगी और फिर इसका भुगतान जनवरी 2022 में किया जाएगा। वहीं हाउस रेंट अलाउंस सहित travel allowance, medical allowance, children education allowance सहित कई अन्य भत्ते में मिलने तो सैलरी में एक बहुत बड़ा इजाफा देखने को मिलेगा। इसके अलावा केंद्रीय कर्मचारी केंद्र की मोदी सरकार नए साल में हाउस रेंट अलाउंस की सौगात दे सकती है। India railway technical supervisor association और नेशनल फेडरेशन ऑफ रेलवेमन ने 1 जनवरी 2021 से एचआरए बढ़ाने की मांग की थी, जिसके बाद वित्त मंत्रालय एक प्रस्ताव बनाकर मंजूरी के लिए रेलवे बोर्ड के पास भेज दिया गया है। बस अब मंजूरी का ही इंतजार है। अगर मंजूरी मिलती है तो ग्यारह दशमलव पाँच छः लाख से अधिक कर्मचारियों को लाभ मिलेगा और सैलरी में इक्यासी सौ रुपये तक की होगी बढ़ोतरी। और ये बढ़ोतरी जनवरी 2022 में लागू हो सकती है, यानी नए साल से केंद्रीय कर्मचारियों को बड़ी खुशखबरी मिल सकती है। दोस्तों, 7thpaycommission के तहत जब डीए 25% से अधिक हो जाता है तो एचआरए भी बढ़ जाता है और इसकी दर 8, 16, 24% से बढ़कर 9, 18 और 27% हो जाएगी। इसके तहत कर्मचारियों को न्यूनतम चौवन सौ रुपये से अधिकतम इक्यासी सौ रुपये महीने का फायदा होगा। हम समझाते हैं दोस्तों आपको कि कैलकुलेशन कैसे करते हैं। अगर किसी कर्मचारी का मूल वेतन तीस हजार रुपये है तो उसे लगभग चौवन सौ रुपये से लेकर इक्यासी सौ रुपये प्रति माह का एचआरए का लाभ मिलेगा। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।